कि किसी भी स्थिति या परिस्थिति में हम नौजवानों के चेहरे पर मुस्कान देखना चाहते हैं और उनके भविष्य को बेहतर बनाना चाहते हैं। इसलिए जो बीएसएससी का मामला है, जो कहीं ना कहीं कुछ टेक्निकल मामले में फंसे हुए हैं, उन टेक्निकल मामले को सरकार जल्द ही सुधार करके उनको नियुक्ति की प्रक्रिया पूरा करने जा रही है और नियुक्ति का प्रक्रिया उन लोगों को नियुक्ति के लिए जो परिवार में बनी है महागठबंधन की, ये पूरी तरह से रोज़गार परक राजनीति करने वाली सरकार है, ये नौजवानों को रोज़गार देने वाली सरकार है और उस दिशा में हम निरंतर कार्य कर रहे हैं, निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए उनको मायूस होने की आवश्यकता नहीं है, उनको इसी ईयर में नियुक्ति पत्र भी मिलेगा और उनके चेहरे पर मुस्कान भी आएगा।
नमस्कार, आदाब, स्वागत है आपका हमारे DESHPREM NEWS में। अभी हम मौजूद है RJD कार्यालय में और हमारे साथ मौजूद है RJD के प्रदेश प्रवक्ता एजाज अहमद जी। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरीके से BSSC 2014 के जो अभ्यर्थी थे उनका सॉरी वेरिफिकेशन तक हो चुका है, सारा कुछ प्रोसेस प्रक्रिया, जितना भी प्रोसेस प्रक्रिया होता है सारा कुछ क्लियर हो चुका है, वेरिफिकेशन भी क्लियर हो चुका है, लेकिन फिर भी आयोग लटका कर रखी हुई है और आयोग में ये बच्चे जाते हैं तो आयोग कहती है कि सीएमओ साहब कहेंगे तब होगा, और सीएमओ साहब के पास अगर बच्चे जाते हैं तो सीएमओ साहब कहते हैं कि हमने आयोग को लेटर लिख दिया है, आप लोग का हो जाएगा। लगभग नौ साल होने वाला, नौ साल हो चुका है सर। नौ साल से सरकार क्या करे सर, उन लोग का अंधकार में जिंदगी लटका हुआ 1778 अभ्यर्थियों का।
देखिए, अभी आप स्वयं बता रहे थे कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसमें कहा कि आप लोगों का हो जाएगा, तो इससे ही स्पष्ट होता है कि सरकार गंभीर है और सरकार की गंभीरता स्पष्ट रूप से दिखती है। क्योंकि हमारी सरकार का संकल्प है कि जो नौजवान हैं उनको रोज़गार के साथ जोड़ने का काम करें, उनके भविष्य को संवारने का काम करें, उनके भविष्य को बेहतर बना करके हम ना सिर्फ उनके परिवार का भविष्य बल्कि बिहार का भी बेहतर भविष्य और राज्य का भी, राष्ट्र का भी बेहतर भविष्य करने का काम करें। क्योंकि नौजवानों को जब चेहरे पर खुशियाँ होती है, नौजवानों के चेहरा पर जब खुशियाँ आती हैं तो कहीं ना कहीं उन खुशियों को राज्य भी महसूस करता है, देश भी महसूस करता है। इसलिए हमारी सरकार का संकल्प है कि युवाओं को रोज़गार देने के प्रति हमारा जो संकल्प है कि 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोज़गार, उसको हम दिन प्रतिदिन आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। हमारी सरकार का ये स्पष्ट है कि किसी भी स्थिति या परिस्थिति में हम नौजवानों के चेहरे पर मुस्कान देखना चाहते हैं और उनके भविष्य को बेहतर बनाना चाहते हैं। इसलिए जो बीएसएससी का मामला है, जो कहीं ना कहीं कुछ टेक्निकल मामले में फंसे हुए हैं, उन टेक्निकल मामले को सरकार जल्द ही सुधार करके उनको नियुक्ति की प्रक्रिया पूरा करने जा रही है और नियुक्ति का प्रक्रिया उन लोगों को नियुक्ति के लिए जो परवाना मिलना है वो मिलने का काम शुरू हो जाएगा। स्पष्ट रूप से सरकार इस मामले में गंभीर है।
सर लगभग नौ साल हो चुका है। नौ साल में आपकी सरकार भी दो बार आई, सत्रह में भी, पंद्रह से सत्रह में भी चले, फिर अभी लगभग आठ महीने से है। उसके पहले बीजेपी से गठबंधन था नीतीश कुमार का, और नीतीश कुमार अभी तक सीएम बने हुए सत्रह साल से लगभग, लेकिन नौ साल से नीतीश कुमार तो सीएम बने हुए जब से इन लोगों का वैकेंसी चल रहा है। लेकिन अभी तक क्या गलती हो रही है कि इन लोगों का अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हो पा रहा है सर?
देखिए, कुछ तो मामला टेक्निकल रहा है। कुछ दिन तक ये लोग भी कोर्ट और कचहरी के मामले में फंसे हुए थे, फिर रिजल्ट हेल्डअप हुआ, फिर रिजल्ट जारी हुआ, उसके बाद
टेक्निकल इशू ये है सर कि जिस तरीके से जब वो वैकेंसी निकली थी तो उसमें ये कहीं नहीं दर्शाया गया था कि आपको जो है टाइपिंग देना पड़ेगा, हिंदी टाइपिंग। लेकिन उसके बाद जब वेरिफिकेशन ओके हो जाता है उसके बाद बोला जाता है कि आपको हिंदी टाइपिंग देनी। सर ये कहाँ तक न्याय है सर?
यही तो बात बोल रहे हैं कि टेक्निकल इशू यही सब न है। उस टेक्निकल इशू को जो भी जो भी चीज़ है वो सरकार के स्तर से उसको ठीक किया गया है और सरकार गंभीर है इस मामले में और उन लोगों को नियुक्ति प्रक्रिया जल्द ही पूरी की जाए, इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय उप मुख्यमंत्री जी लगातार सरकार की ओर से इस मामले में जो बीएसएससी के चेयरमैन हैं उसको दिशा निर्देश दे दिया गया है।
आयोग गलती तो आयोग की, की आयोग ने की है।
स्पष्ट रूप से जल्द ही उन लोगों को नियुक्ति पत्र भी मिल जाएगा।
आखिरी सवाल सर, टोटल सत्रह सौ इक्यानवे सीट खाली है, सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थी घूम रहे कि भटक रहे कि हमारे जॉब हो जाए, क्योंकि सारा प्रक्रिया से वो लोग गुजर चुके हैं। तो उनको क्या आश्वासन दीजिए सर, कब तक उम्मीद वो लोग लगा के रखे कि कब तक हमारा ज्वाइनिंग हो जाएगा सर? क्या उनको, उनसे क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए देखिए, आश्वासन का मामला नहीं है, उनको नियुक्ति मिले, नियुक्ति पत्र मिले, ये मामला है। और इस मामले में सरकार की गंभीरता पहले से भी रही है और आगे भी रहेगी। चूँकि सरकार जो बिहार में बनी है महागठबंधन की, ये पूरी तरह से रोजगार परक राजनीति करने वाली सरकार है, ये नौजवानों को रोजगार देने वाली सरकार है और उस दिशा में हम निरंतर कार्य कर रहे हैं, निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए उनको मायूस होने की आवश्यकता नहीं है, उनको इसी ईयर में नियुक्ति पत्र भी मिलेगा और उनके चेहरे पर मुस्कान भी आएगा।
तो सबसे बड़ा खबर यह है कि इसी साल जो सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थी है, इसी साल उनके चेहरे पर मुस्कान मिलेगा, उनका नियुक्ति पत्र मिलेगा, ऐसा कहना है प्रदेश प्रवक्ता एजाज अहमद जी का। तो अभी इस साल खुशियाँ आने वाली है BSSC 2014 के अभ्यर्थियों के लिए। तो साथियों आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में जवाब जरूर दें। अगर आप दोस्तों आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हो तो शेयर करें। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं DESHPREM NEWS.